लाज का बैक डिजाय्न बनाने जा रह उनी देखिए कैसे बनता है वह पपाले बिलाज में जो छोटे छोटे चुटे टुकड़ा बचा है उसी में से कात लेंगे यह पळे डोरी बनाने के लिए काटेंगे इतना environment बना देंगे थोड़ा चौड़ा राएगा ज्यादा डोड़ी बना लेंगे दोड़ी बना लेंगे बना लेंगे एक ब्राबर से इतने चोटे काट कर इसको अलग रख लेंगे अब देखिए फिर से इस कपड़े में से काटेंगे जितना ड्रियान बनाना है जितना लंबा रखना है उतना लंबा बनाएंगे साथ इंच रख रहे हैं गाला हमको छे इंच का बनाना है दोन बाल एक इंच मार्जिंग जाएगा इधर से दू इंच काटेंगे जितना चौड़ा डिजान बनाएंगे उतना ही चौड़ा काटेंगे चलू करें ऐसे ही तीन टुकड़ा काट लेंगे तीन कट गया है अब इस लैस के हिसाब से इसको पाले काट सीन चला लेंगे कच्चा मार लेंगे सीने में सही रहेगा ऐसे हमें इसा बिदाई लेती हैं इस पर लगाना है इस दिए इसको हिसाब से बनाएंगे ऐसे दो और बना लेंगे थोड़ा पतला बनाएंगे उससे अब लैस वी लैस वी जितना पतला है उतना पतला कर लेंगे इसे भी थोड़ा सा फोल कर लेंगे जितना किये हैं यह तीनों तयार हो गया अब देखिए इसमें कैसे और डोरी लगाते हैं पाले एक तरफ सील लेंगे अब इसके वांदर करके एक साइसे लगाएंगे एक ब्राबर एक दम एक ब्राबर लगाएंगे जगाओ यहां पर लेट शबंगे इस पूरा लग गया है अब फिर उपर भी एक लगाएंगे जो इस इसे थोड़ा साच चाड़ा है इसके उपर रख देंगे ऐसे पर एक ब्राबर एसे सीन चला लेंगे फिर इदर इस पर भी लगा लेंगे उपर भी बनाना है कि इस यहां पर जिपका देंगे जहां पर नीचे लगाएंगे वह करेंगे आप अब बने देंगे अंड़ देंगाय आए कैसे बना तक्रीचा वंड पर रख दो प्र कम दूप दूप करताओ दो की अभूराव बनाना नहीं पर एक टूप आते हैं इसको गलाव को चिपकाने के लिए यहां पर से 1.5 इंच के हिसाव से पूरा लिकाल देंगे देखिए अब इसको सीधा खाच लेंगे देखिए अडाई इंच है अब इसको काट कर लिकाल देंगे अब देखिए इसे कैसे सिलते हैं सबसे पाले नीचे के पले को एक साथ जोड़ देंगे ऐसे इसे सिला गया है अब फिर इसको भी प्लट कर यह उल्टा ही होना चाहिए देखिए उल्टा है फिर से इधर भी ऐसे एक चाप पर सियंच ला लेंगे अब फिर इसको ऐसे पर ऐसे बना देंगे अब इसको फोल्ड़ फोल्ड कर दिया है तो इसमें अब कप्र नहीं लगाना पड़ेगा ऐसे दूसरा भी पला बना देंगे अब पर क्पड़ थोड़ा बढ़ जाता है उनको बढ़े साइज्व में अपना रहीं कि एसे साइज में करके लगा लेंगे दुनों तरफ से जितना गला का रखते हैं मैं आप 5 से मोट आदमी तो साड़ा पांच सबसे पतले होते होते हैं साड़े चार रखते हैं लेकिन हम साड़ा पांच रखेंगे मोट आदमी का है पूरा काचा तोड़ लेंगे दोनों तरफ से चाप पर रहने के लिए चुटी चुटी मोट आप चाहें तो इसमें सफेद मी मोट रख लेंगे पानी वाला मोट आमेर पास से आई है इसी लगा रहे हैं और देखिए इस दोनों के बीच में फसाएंगे पाले इसी कपड़े म उसके बास से बीच वाले मेंसे पले इस भाग से थोड़ाशा कपड़ा पकड़ेंगे उसके बास से मुटि लगा लेंगे तब फिर इस भाग को पकड़कर दोनों को एक साथ तान देने एक बार बांद देने इसको फिर इदर भी ऐसे ही करेंगे यह पकड़कर ऐसे देंगे देंगे